आर आई टी आई प्रवेश परीक्षा में ये आपका दस साइंस का प्रश्न है, जिसे आप तैयारी कर सके हर एग्ज़ाम जो भी आईटीआई का हो, जहाँ हो, जिस स्टेट में हो, ये प्रश्न हमेशा पूछा ही जाता है। चलिए हम देखते हैं ये कौन सा प्रश्न है। पहला प्रश्न आपका है, एक किलोग्राम की वस्तु की गतिज ऊर्जा एक जूल तब होगी जब उसकी चाल, यानी एक किलोग्राम की एक वस्तु है, उसका जो गतिज ऊर्जा यानी के ई बराबर एक जूल कब होगा, उसकी चाल क्या होनी चाहिए। तो इसका अब हम आंसर खोजने का प्रयास करते हैं, इसका हम आंसर जानने की कोशिश करते हैं। इसका आंसर यहाँ पे है, गतिज ऊर्जा बराबर होता है वन बट्टा टू एम वी स्क्वायर। तो गतिज ऊर्जा हमारा एक है और हमारा द्रव्यमान भी एक है, तो हमारा भी आ जाएगा रूट टू। इसका मतलब ये हुआ one point four M square, M by S one. दूसरा नंबर हमारा प्रश्न यह है कि किसी निकाय द्वारा कार्य करने की दर को क्या कहते हैं। तो इसका आंसर होगा सर आपको सी, शक्ति होगा, यानी शक्ति बराबर होता है कार्य बाय समय, इसीलिए सी इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद हम तीसरा नंबर प्रश्न पर चलते हैं। इसमें है निम्न में से कौन सी तरंग विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है, यानी इनमें से कौन सा तरंग जो है सो विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। तो इसका आंसर, इसका आंसर है ध्वनि तरंगे। इसमें विद्युत चुंबकीय नहीं होता। विद्युत चुंबकीय उसे कहते हैं जो किसी संपर्क में नहीं आए, बल्कि वो आकर्षण करे, जैसे जैसे आपको बिजली हो गया, ये विद्युत चुंबकीय है। अगला नंबर प्रश्न है हमारा, प्रयोगशाला में एक सरल लोलक तीस दोलन प्रति सेकंड कर रहा है, इससे उत्पन्न तरंगे होगी। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ध्वनि तरंगे। ध्वनि तरंग में ही आपको दोलन प्रति सेकंड आता है, इसीलिए इसका आंसर करेक्ट है ध्वनि तरंगे। अगला नंबर प्रश्न है हमारा, किसी एकांक क्षेत्रफल में एक सेकंड में गुजरने वाली ध्वनि ऊर्जा को कहते हैं। तो इसका आंसर हमारा है, तो इसका हमारा आंसर है बी, ध्वनि की तीव्रता। यह हमारे ध्वनि के तीव्रता के कारण ही एक सेकंड में यह गुजरती है। अगला नंबर प्रश्न है, ध्वनि तरंगे वायु में होती है। ध्वनि तरंग जो रहता है सो वायु में क्या होती है? तो इसका हमारा आंसर है, इसका हमारा आंसर है अनुदैर्ध्य होती है, यानी ए जो है सो करेक्ट है। अनुदैर्ध्य में ही ध्वनि तरंग जो है सो वायु होता है।
धैर्य में ही वायु होती है। अगला नाम हमारा प्रश्न है कि अनुप्रस्थ तरंगे उत्पन्न की जा सकती है, तो अनुप्रस्थ तरंगे किसमें उत्पन्न की जा सकती है? अब हमारा है अगला नंबर प्रश्न, अवतल लेंस की फोकस दूरी का कार्तीय चिन्ह होता है, यानी अवतल दूरी के जो फोकस दूरी होता है उसका कार्तीय चिन्ह क्या होता है? तो इसका आंसर है, हमारा आंसर है ए, ऋणात्मक होगा इसका आंसर। अगला नंबर प्रश्न हमारा है कि अवतल लेंस एक वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है, तो अवतल लेंस जो है सो एक वस्तु का प्रतिबिंब हमेशा हमेशा आपको अवतल लेंस सीधा, आभासी और छोटा ही बनाती है।